हेलो दोस्तों कैसे हो स्वागत आप सभी का हमारा SK Electric World में तो दोस्तों यह आप कोरियर देख रहे होंगे कि हमारे पास ही मैंने यह एमाजून से कोरियर मंगवाया तो दोस्तों आज मैं यह कोरियर आप सोच रहे हैं कि किस वज़े से दिखा जा रहा और क्यों दिखा रहे हैं तो दोस्तों आप सोभी को पता है कि हम lithium-ion battery बना रहे हैं और काफिया से जो आपको पता है कि जैसे हम lithium-ion battery बना रहे हैं या कुछ भी project बनाते हैं तो उसके लिए DC volt के लिए मिटर चीहें गाँ और उसमें Ampere के लिए भी मिटर चीहें गाँ तो हमारा पास जो हमारा DC लिए उसको चेकिंग के लिए और हम इसे स्कूटी में इंस्टोल करेंगे ताकि हमें यह पता चल जाए कि बैटरी के अंदर कितने वोल्ट है और कितने नहीं तो इसी चीज़ के लिए मैंने DC वोल्ट मिट मंगाया यह तो यह बिल्कुल अभी बिल्कुल बन पैकिट है चारो तरप से और मैं इसलिए भी वीडियो बनाता हूं दोस्तों एक बार यह आपको बता देता हूं ताकि मैं जो भी कॉरियर मंगवाता हूं उसकी वीडियो से लिए डालता हूं कहीं वो हो यह उसके अदर कुछ गलत नहीं डेंदी कि अंसी वीडियो बनाता हूं और हर वीडियो का अलग अलग मकसद होता है तो कोई भाई इसे गलत नहीं ताकि मैं आपको भी दिखा सको मिषके इसके अदर क्या प्रोड़क्ट है तो अभी से सिंपली ऐपन कर लेता हैं तो द और ये box देखेंगे आप ये है Exilusion Electronic Module तो इसके अंदर ये product है दोस्तों तो मिला तो मेरे को काफी costly है दोस्तों ये 330 रुपे का मिला है अगर आपको मैं price की बात करूँ काफी लोग price नहीं बताते है तो 330 रुपे का है एक रुपे कम है तो ये आप देखेंगे काफी छोटा DC मिटर है और इसे भी हम खोल लेते है तो पता नहीं चलेगा कैसा कैसी working होगी तो इसका भी मैं एक video बनाऊँगा आप डालूँगा आप उसे देखिएगा ये कैसा चलता कैसे काम करता है तो फिलाल देखिए दोस्तों मतलब मैं आपको एक बात बता देता हूँ चीज काफी छोटी है और प्राइज काफी ज़्यादा और दोस्तों ये भी बात नहीं कि प्राइज ज़्यादा है काम भी ये पैसे से ज़्यादा करेगा और देखने में भी क्वल्टी अच्छी दिखाई देरी है पर बट हम इसे चालू करकर देखेंगे उसके लिए भी मैं एक वीडियो बना दूँगा तो जो दोस्तों हमारे चैनल पर नहीं है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर वीडियो अच्छी लग네 तो शोयर कीजिएगा तो दोस्तों मैं बतादा हूँ यह जो मोटे वाला जैक है मोटी वायर है यह हमारी अमपेर के लिए रहेगी और जो तीन यह वायर है यह हमारी दोस्तों input-output ठीक है उसके लिए रहेगी volt मापेंगे इससे कितनी voltage है एक input-output मतलब यह हमारी ground रहेगी और इन दोनों में से एक पे हमारा meter चलेगा और एक हमारी sorry ground हमारी black रहेगी और red हमारी रहेगी positive के लिए और यह हमारी बताएगी कि जाहिन जावार